Hello everyone, welcome back to my channel. आज हम बनाएंगे कच्ची अम्बी की हेल्दी और टेस्टी सब्ज़ी, जिसको हम लौंजी के नाम से भी जानते हैं। और ये सब्ज़ी बहुत ही खाने में टेस्टी बनती है और बनाने में बहुत ही आसान है। जब कच्चे आम का सीज़न आता है तो लगभग सभी घरों में इसको बनाया जाता है और ये खाने में इसकी तासीर ठंडी होती है। ये हमारे पेट के सिस्टम को ठीक रखती है, डाइजेशन को सही रखती है और इसको बनाने के लिए कुछ ज़्यादा चीज़ों की ज़रूरत नहीं होती। तो चलिए शुरू करते हैं हम आज की वीडियो। इसके लिए हमने दो कच्ची अम्बियों को ले लिया है, उनको हमने काट लिया है। इनमें से एक थोड़ी सी पीली हो गई थी, लेकिन वो भी इसमें चल जाती है, उसका कुछ खास फ़र्क नहीं पड़ता। तो अब हम लेंगे एक पैन, उसको हम गरम करेंगे और उसमें डालेंगे थोड़ा सा सरसों का तेल, या आप जो भी खाने वाला तेल इस्तेमाल करना चाहें वो यूज़ कर सकते हैं। इसमें हमने बहुत कम मात्रा में लगभग एक टेबलस्पून हमने तेल लिया है सरसों का। इसको हमने गर्म होने के बाद इसमें तीन चीज़ें ज़रूर डालेंगे, कलौंजी, मेथी और सौंफ। इन सभी को हमने आधा आधा चम्मच ले लिया है, जो घर में खाने वाला चम्मच होता है डेली यूज़ का, उसको हमने आधा आधा इन तीनों चीज़ों का ले लिया है और इसको हम तेल में डाल करके भूनेंगे। और इसको जब ये थोड़े से ब्राउन हो जाए, गोल्डन ब्राउन हो जाए, उसके बाद हम इसमें डालेंगे कुछ मसाले, जिसमें लाल मिर्च स्वाद के अनुसार, थोड़ी सी हल्दी अच्छे से कलर के लिए, और धनिया पाउडर, क्योंकि हमने इसमें साबुत धनिया नहीं डाला है तो इसलिए हम इसमें धनिया का पाउडर डालेंगे। और जो कटी हुई कच्चे आम हैं, कच्ची अम्बियाँ हैं, उनको हम इसमें डाल के अच्छे से मिक्स करेंगे। और इसमें अब डालेंगे हम नमक। नमक हम अपने स्वाद के अनुसार इसमें डाल सकते हैं। और थोड़ा सा इसमें हम पानी मिला करके इसको पकने के लिए रख देंगे। इसको कुकर में बनाने की कोई ज़रूरत नहीं होती, क्योंकि ये बहुत ही जल्दी, बहुत ही इंस्टेंटली बन जाती है। अब हम लेंगे थोड़ा सा गुड़। इसमें दो मैंने छोटे-छोटे टुकड़े जो गुड़ के थे वो ले लिए हैं और उनको अच्छे से तोड़ लिया है। और ये देखिए हमारी जो अम्बियाँ हैं वो अब लगभग पक गई है। इसमें विशेष एक चीज़ का ध्यान रखेंगे कि जो मीठा है, गुड़, चीनी या खांड, आप जो भी इसमें अपने स्वाद के अनुसार डालना चाहें, उसको हम जब अम्बियाँ अच्छे से पक जाएं तभी इसमें मिलाएंगे। अगर हम पहले इसमें मीठा डाल देते हैं तो ये जल्दी से नहीं पकती है।
तो अब हमारी अम्बियाँ पक चुकी हैं, सब्ज़ी हमारी तैयार हो गई है। अब हम इसके अंदर डालेंगे ये जो गुड़ हमने पीस के रखा है, छोटे-छोटे हमने गुड़ के टुकड़े कर लिए थे, उसको हम इसमें डालेंगे। आप यहाँ पर अपनी सुविधा के अनुसार चीनी भी डाल सकते हैं या खांड भी डाल सकते हैं। और इसको हमने केवल दो तीन मिनट के लिए ही पकाना है ढक करके, ताकि सारा जो गुड़ है वो अच्छे से इसमें मेल्ट हो जाए और अच्छा सा टेस्ट इसमें आ जाए। तो ये लीजिए हमारी कच्चे आम की सब्ज़ी या लौंजी बन करके तैयार है। इसको आप रोटी, परांठा, नान किसी भी चीज़ के साथ खा सकते हैं और इसको हम एज ए चटनी भी सर्व कर सकते हैं। ये खाने में बहुत ही टेस्टी लगती है। तो वीडियो अगर आपको पसंद आई हो तो लाइक शेयर अवश्य करें और एक बार इसको बना करके ज़रूर देखें। तो मिलते हैं इसी तरह की अगली किसी इंटरेस्टिंग सी वीडियो में। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।